जय महाकाल। नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल all mix gyan sagar में आपका स्वागत है। दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे, आपके घर परिवार में हमेशा खुशी मंगल बनी रहे। दोस्तों, अभी दीपावली आने वाला है और साथ ही साथ उसमें सूर्य ग्रहण, ग्रहण काल का भी योग बना हुआ है, इसलिए मैं आज आप लोग को बहुत ही अच्छी एक जानकारी बताने जा रहा हूँ, जो कि आप इस मंत्र और इस साधना और इस विधि को जान जाओगे तो आप यदि किसी के ऊपर में अभिद्य, मारण, मूठ या कोई से भी खतरनाक से वशीकरण या फिर द्वेषण चलाया हो, इस प्रयोग से आप उनको ठीक कर सकते हैं इन मंत्र और इन उपाय के माध्यम से। दोस्तों, यह जानकारी मैं आप लोग को जनहित जन कल्याण के उद्देश्य से और यह जानकारी विलुप्त न हो इस उद्देश्य से आप लोग को यह जानकारी दे रहा हूँ। फिर भी यह साधना करने से पहले आप किसी योग्य गुरु के सानिध्य में यह साधना और परिक्रमा करें और साथ ही साथ इसको पहले समझ लें, अच्छी तरह से इस वीडियो को सुन लें, जानकारी पूरा आप ध्यान से सुने, समझें, उसके बाद में ही आप उसके योग्य हैं। आपको रक्षा मंत्र सुरक्षा घेरा पूर्णतः पता है और इनको शांत करने का विधि और इसको जागृत करने की विधि पूर्ण विधि आपको पता है, तभी यह साधना करें, अन्यथा जो भी इसका शारीरिक मानसिक परेशानी होगा इसके जो है जिम्मेदार आप स्वयं होंगे। इसको पहले आप समझ लीजिए, अब उसके बाद में आप इसको आपका मन अंतरात्मा इनको गवाही देता है कर लूँगा तभी करें। इनको करने के लिए आपको रक्षा मंत्र, सुरक्षा घेरा और कार घेरा बहुत ज़रूरी है और शांत करने का, वापस करने का विधि विधान पता आपको होना आवश्यक है, जो कि मैं इस वीडियो में आगे बताने जा रहा हूँ। <clears throat> चलो बात करते हैं आज की जानकारी के। यह जो जानकारी है इसको आप सूर्य ग्रहण के काल के समय में आप किसको एक दिन में आप सिद्ध कर सकते हैं, अन्यथा यह साधना जो है ग्यारह दिन का सिद्धि है। दोस्तों, यह जो मैं आपको सिद्धि बताने जा रहा हूँ, यह जो है भैंसासुर का सिद्धि और साधना बताने जा रहा हूँ। भैंसासुर जो है हम लोग के ग्रामीण क्षेत्र में इसे कई लोग कुल देवता के नाम, कुल देवता के रूप में भी इसको पूजा जाता है और इसको गांव के बाहर में भैंसासुर को पूजा जाता है। ज़्यादातर इसको भैंसासुर को किसी व्यक्ति के ऊपर में मारण प्रक्रिया या फिर किसी को हानि पहुंचाने के उद्देश्य से, किसी को बर्बाद या फिर नेस्तनाबूद करने के उद्देश्य से इसे महिषासुर को ज़्यादातर प्रयोग करते हैं। लेकिन मैं आज आप लोग को दोनों पद्धति बताऊंगा। यदि किसी के ऊपर में यह प्रयोग किया गया है तो उसको किस तरह से ठीक करते हैं, और मैं बता दूं इनको सिद्ध करने से लाभ क्या है और हानि क्या है। इनको सिद्ध करने से <clears throat> सिद्ध करने के बाद में यह जो है आपको जीवन पर्यंत आपका और आपका घर का हमेशा रक्षा करता है।
और यह जो है आपके हर कार्य में मदद करता है, चाहे कोई भी यह जब तक यह साधना कर लिया हो तो आपके ऊपर में कोई भी मारण प्रक्रिया चलने से पहले आपको सूचित कर देगा स्वप्न के माध्यम से, या फिर आपको कुछ देर पहले ही यह जो उनसे बचा लेगा और ना ही आपके ऊपर कोई मंत्र मंत्र ये सब मारण विद्या आपके घर में नहीं चलता है। ये इनका प्रभाव है। दुष्परिणाम यह है, इसका हानि यह है कि इनको साधना करने पास मानने के बाद में इसको जिस समय साधना करते हैं उस समय वचनबद्ध किया जाता है कि मैं आपको यह पूजा सामग्री तीन साल या पाँच साल या सात साल में आपको यह पूजा दूंगा। तो जो पूजा देना होता है उनको देना ही अनिवार्य है। यदि जैसे त्रिशाला या पंचमी या सप्तमी साल को इसको एक निर्धारित किया जाता है। ग्रामीण क्षेत्र वाले जो हैं वो अच्छी तरह से इसको भली भांति समझ सकते हैं। <clears throat> यदि आपने उस समय उस पूजा को नहीं दिया, आपने इनका मान रहे हैं, बहुत पूर्वज पहले मान भी रहे हैं, यदि आपने नहीं दिया तो यह घर का ही नुकसान करने में भी देरी नहीं करता है। इसलिए इसको सोच समझ करके विचार अच्छी तरह से समझ लेने के बाद भी ये साधना या इसको मानना चाहिए, इनकी साधना करनी चाहिए। चलो मैं बता देता हूँ इनको साधना कैसे करते हैं और किस विधि नियम से करते हैं। यह साधना ग्यारह दिन के है। ग्रहण काल में इसको एक दिन में ही सिद्ध किया जा सकता है। या ग्रहण काल में, मैंने ग्रहण काल में भी किया है और ग्यारह दिन पहले ग्यारह दिन किया था, लेकिन उसमें सिद्ध नहीं हुआ। लेकिन एक दिन ग्रहण काल में किया तो यह उसके ग्रहण काल में कर लिया तो इसका सिद्ध मुझे तीन दिन के बाद में पता चला कि हाँ यह सिद्ध हो गया है। तो वही जानकारी आप लोग को मैं बता रहा हूँ जनहित जन कल्याण के उद्देश्य से। <clears throat> दोस्तों, भैंसासुर को यदि आपने अपने कुल देवता या आप जानते हैं या उसको मानते हैं, लेकिन उसको चलाने की विधि नहीं जानते, सिद्धि तो कर लिए लेकिन चलाना नहीं जानता, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए, आपको यह विधि मैं बताने जा रहा हूँ। भैंसासुर की सिद्धि करने के लिए यह जो है तामसिक और सात्विक दो रूप से पूजन करते हैं। <clears throat> सबसे पहले बता देता हूँ सात्विक। सात्विक में भैंसासुर का आराधना, उनका साधना करने के लिए आपको किसी एकांत निर्जन स्थान का चयन करना होगा। पहले उस स्थान पे आपको सवा मीटर का काला कपड़ा, एक नारियल और बंगला पान, लौंग इलायची, पांच सुपारी, पांच प्रकार के मिठाई और धान का जो भूसी होता है, चावल निकालते समय भूसी रह जाता है चावल निकालने के बाद में, तो उसका जो है उसको पानी में भिगा करके उसको लड्डू बना लिया जाता है भूसी का, मतलब चावल का जो भूसी होता है उसको लड्डू बना दिया जाता है, सात लड्डू या पांच लड्डू वह आप ले लीजिएगा। और साथ ही साथ शराब, शराब को जो है आपको यह जरूरत पड़ेगा। यह साधना ग्यारह दिन का है। आपको प्रतिदिन सबसे पहले गणेश, गुरु, सरस्वती, रक्षा मंत्र, कार घेरा, सुरक्षा घेरा और आसन बंधन यह मंत्र पढ़ लें। सभी का गणेश, गुरु, सरस्वती का आवाहन करके उनके पूजन पाठ कर लें। अपने इष्ट देवी देवता, कुल देवी देवता, ग्राम देवी देवता, इनके नाम भी पूजा करें कि आपके कार्य में किसी प्रकार से बाधा ना हो और जो आप सिद्ध कर रहे हैं, जो साधना कर रहे हैं वह सफल हो। इस तरह मनोरथ करने के बाद में आप जो है सर्वप्रथम वो बिछा दें काला कपड़ा, उसमें एक नारियल रख दें और एक सुपारी रख दें। उसके बाद में बंगला पान में पांच लौंग इलायची मिला दें, उसके ऊपर में रख दें। पांच प्रकार की मिठाई वह प्रत्येक में दे दें। उसके बाद में पांच, पांच अगरबत्ती जला करके आप फिर से करेंगे। गणेश के समय भी पांच अगरबत्ती जलाएंगे, उसको जिस समय भैंसासुर का वाहन करेंगे उस समय भी करेंगे और उनका ध्यान करेंगे। यह जो है माता दुर्गा का ही एक परम भक्त है, उनके स्वरूप ही इसका शक्ति का गुणगान बहुत सारा उल्लेखों में होता है। और यह करने के बाद में यह मंत्र आप जाप करेंगे। प्रतिदिन एक सौ आठ बार इस मंत्र को जाप करना होता है और अंत में आप एक नींबू का बलि दे दें और शराब की धार दे दें। इस तरह एक दिन का प्रक्रिया हो। इसी तरह से आपको निरंतर दस दिन तक करना है और अंतिम दिन में, ग्यारहवें दिन में ध्यान रहे, ग्यारहवें दिन में महिषासुर के बलि में सुअर का बलि दिया जाता है <clears throat> या फिर काले मुर्गे का। मैं खूनी खच्चर या फिर बलि प्रथा का समर्थन नहीं करता हूं, इसलिए आप जो है इनका प्रयोग ना करें। इसके बदले में आपको आटे का, आटे का आपको एक सुअर जैसा आपको आटे का पुतली बना लेना है और उसको काले रंग से रंगा देना है। तो रंग किससे लगाएंगे? जंगल में आग लगा हुआ होता है तो वहाँ का जो लकड़ी जल गया होता है उनका कोयला प्राप्त करें और उन कोयला से जो काला हो जाएगा कोयला इकट्ठा करेंगे। अब उसी को उस आटा में मिला दीजिए तो वह हो जाएगा काला। अब उसी को जो है आप बलि में देंगे। बलि देने से पहले उसको सिंदूर लगा दें, फूल छिड़क दें और उसके बाद में उनको थोड़ा सा शराब भी उसके पैर में लगा दें। उसके बाद में उसको बलि देना है आपको। जो बलि देंगे वह लोहे का धारदार हथियार होना चाहिए, उनसे <clears throat> आप दे करके बलि संपूर्ण करेंगे और एक नींबू का अंतिम में एक बलि दे देंगे। इस तरह से यदि आप खूनी खच्चर नहीं करना चाहते तो सात्विक रूप में इस तरह से किया जाता है। इस तरह प्रयोग है। यह करने के बाद में यह आपका साधना परिपूर्ण हो जाएगा। अब इनको चलाने के लिए जब भी आप इनको चलाना चाहते हैं तो इसमें <clears throat> किसी को आपको आहत नहीं करना है, बल्कि किसी को यदि कोई मारण प्रक्रिया या कोई भी अभिद्ध कार्य किया गया है या भैंसासुर भेज दिया गया हो, कोई भी मारण किया, तब आपको यह सामग्री फिर इकट्ठा करना है उनको ठीक करने के लिए। एक काला कपड़ा सवा मीटर का, एक नारियल, एक नींबू, एक सुपारी, पांच प्रकार, पांच बंगला पत्ता, पांच प्रकार की मिठाई का भोग, थोड़ा सा शराब और भूसी, चावल का जो भूसी है वह पांच मुट्ठी या फिर सात मुट्ठी लड्डू बना लेना है। उनको रख दीजिएगा और उनके शरीर से इस मंत्र को पढ़ते हुए सात बार उतारा करना है और उनको चौरास्ता पे या फिर तीन रास्ता आपस में मिले हों या फिर एकांत जगह या फिर सुनसान शमशान घाट में आपको इनको छोड़ देना है। और वहाँ पे जो भी परेशानी है वो यहाँ पे चले जाइए, इसके घर, इस शरीर से निकल जाइए, यह आपको बोल देना है। साथ में चलानी मंत्र है, वह भी मंत्र आप बोल दीजिएगा और उसको चलानी करके आ जाइए तो आप बिल्कुल स्वस्थ हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। अब मैं पहले इसका बता देता हूँ मंत्र, फिर आपको एक खास बात बताता हूँ। मंत्र इस प्रकार है।
एक शिला में टापू, टापू में गड्ढा, जिहाँ भैंसासुर के पहरा, एक बन उजाड़ दे, दोनों सिंह उभार दे, चले जा अपने गुरु के मान से, मेरा फला काम कर दे, ना करे तो अपन कुल के मान घटा, हाँक पड़े महाकाली महाचंडी के, सतगुरु के बंदा पाँव। इसी तरह यह मंत्र है, इसी मंत्र को आपको प्रयोग करना है। और एक बात बता दूं, इस मंत्र में जहाँ पे फला शब्द आया है वहाँ पे ही आपको इस भाषा शैली को चेंज करना है। यानी किसी को ठीक करना है तो वहाँ पे बोल दीजिएगा कि अमुक व्यक्ति के सर से पाँव तक के जितना भी जादू टोना, मूत भूत प्रेत मरी मसान जो भी है वह निकल करके बिल्कुल ठीक हो जाए। आपको ऐसा बोलना है, वहीं पे उच्चारण करना है। और इसी मंत्र को यदि किसी को दुष्प्रणाम करना रहता है तो वहीं पे बोल देते हैं कि अमुक शत्रु का जो है विनाश हो जाए, नाश हो जाए, ये शब्द बोल दिया जाता है। तो आपको ऐसा नहीं करना है, जनहित जन कल्याण करना है, दूसरों का हित कीजिए। आप दूसरों को भला करेंगे तो आपका भी भला होगा। <clears throat> दोस्तों, अगर यह जानकारी आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल बेल आइकन को प्रेस करके आल सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो बनाऊँ उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। साथ ही साथ इस चैनल में आपको हमारे gramin mantra और साधना के बारे में किस तरह किए जाते हैं, मेरे गुरुजी या पूर्वज पूर्वज लोग किस तरह करते हैं, यह जानकारी विलुप्त ना हो, इसलिए मैं आपको यह नए नए जानकारी देते रहता हूँ। तो आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको हमेशा ये जानकारी मिलते रहेगी, तब आप जान सकेंगे, आने वाली पीढ़ी है वो समझ सकेंगे किस तरह प्रयोग करते हैं। <clears throat> वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक्स।